नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel kamal chand shastri में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। दोस्तों आज की इस क्लास में 30 प्रश्न है जो सभी प्रश्न महत्वपूर्ण हैं और ये सभी प्रश्न उन विद्यार्थियों के लिए हैं, उन अभ्यर्थियों के लिए हैं जो PTET 2023 की तैयारी कर रहे हैं, pre BSTC की जो तैयारी कर रहे हैं, साथ ही राजस्थान की अन्य भर्ती परीक्षाओं की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए, सभी अभ्यर्थियों के लिए ये अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो दोस्तों आ, क्लास को शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें ताकि आपको पर डे जो नई क्लास का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। तो शुरू करते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर एक, कैरी बांध की ओढ़नी किस जाति की स्त्रियों में लोकप्रिय है? ऑप्शन नंबर ए आदिवासी महिलाएं, ऑप्शन नंबर बी राजपूत महिलाएं, ऑप्शन नंबर सी जाट महिलाएं, ऑप्शन नंबर डी सभी महिलाएं। तो कैरी बांध की जो ओढ़नी है दोस्तों वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि किस महिलाओं को, महिलाओं की ये लोकप्रिय है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही आंसर है आदिवासी महिलाओं के, यह आदिवासी महिलाओं में यह लोकप्रिय है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, फायरे फायरे किस जनजाति का रणघोष है? यहाँ रणघोष एक साथ है, का अलग है। फायरे फायरे किस जनजाति का रणघोष है? तो ऑप्शन में आपके सामने हैं, दिए हुए हैं, एम ए डामोर, बे में सहरिया, से में गरासिया, दे में भील। जो सही आंसर है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। दो मिनट, दो सेकंड का समय आपके पास, उसके बाद में मैं इस प्रश्न का जवाब देने वाला हूं। तो इसका सही आंसर है भील, भीलों का रणघोष है फायरे फायरे। अगला प्रश्न है, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? Option number A Kalpana Chawla, option number B Sunita Williams, option number C Rakesh Sharma, option number D Raja Chari. तो प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है जो सही आंसर है। इसका सही आंसर है राकेश शर्मा, ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही आंसर है। जल दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए 11 जुलाई, ऑप्शन नंबर बी 1 मई, ऑप्शन नंबर सी 22 मार्च, ऑप्शन नंबर डी 22 सितंबर। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों 22 मार्च, ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, रानीखेत किस, रानीखेत रोग किससे संबंधित है? रानीखेत रोग जो होता है किसके होता है? ऑप्शन नंबर ए मछलियाँ, ऑप्शन नंबर बी मधुमक्खियाँ, ऑप्शन नंबर सी मुर्गियाँ, ऑप्शन नंबर डी सुअर।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है रानीखेत जो रोग होता है वो मुर्गियों में होता है। ऑप्शन नंबर से इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? Option number A Brihaspati, option number B Shani, option number C Arun, option number D Varun. तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या है वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति ग्रह, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? Option number A scurvy, option number B रतौंधी, ऑप्शन नंबर C rickets, option number D beri beri. तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है जल्दी से आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों रतौंधी, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत में रेडियो प्रसारण की शुरुआत किस वर्ष हुई? Option number A 1926, option number B 1927, option number C 1928, option number D 1929। यहाँ चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, जो सही आंसर है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही आंसर होगा 1927, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, राजस्थान का एकमात्र जिला जहां पाइराइट भंडार है। Option number A Dausa, option number B Bhilwara, option number C Sikar, option number D Rajsamand. तो इसका सही आंसर आपको बताना है, सही आंसर कौन सा है? तो दोस्तों जो पाइराइट पाया जाता है वो पाया जाता है सीकर में, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है दसवां, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए तालाब शाही, ऑप्शन नंबर बी सुमेलित नहीं है तो तालाब शाही धौलपुर में है क्या, बंदबरेठा भरतपुर में है क्या, गड़ीसर जोधपुर में है क्या, गलता जयपुर में है क्या? तो जो सही, सही सुमेलित नहीं है वो बताना है आपको। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है जल्दी से आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तालाब शाही जो धौलपुर में है ये सही है, बंदबरेठा भरतपुर में है ये भी सही है, गलता जयपुर में है ये भी सही है, गड़सीसर जोधपुर में नहीं है। ऑप्शन नंबर जो सही है इसका सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? Option number A Kamnath Sirohi, option number B Jarga Udaipur, option number C Raghunathgarh Sikar, option number D Kumbhalgarh Rajsamand. यहाँ चोटियाँ दी हुई है, पहाड़ियाँ दी हुई है, तो वो किस जिले में स्थित है जो नहीं है उसको बताना है आपको। तो यहाँ सही आंसर जो है उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों जरगा और रागा उदयपुर में है, सही है। रघुनाथगढ़ सीकर में है, ये भी सही है। कुंभलगढ़ राजसमंद में, ये भी सही है। तो कामनाथ जो है ये सिरोही में दिया हुआ ये गलत है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है बारहवां, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का जिला ग्रामीण लिंगानुपात 1000 से अधिक है। 1000 से अधिक किस जिले की ग्रामीण लिंगानुपात है?
अधिक है? Option number A Ajmer, option number B Jhunjhunu, option number C Bhilwara और ऑप्शन नंबर डी पाली। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा पाली, ऑप्शन नंबर द इस प्रश्न का सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है तेरहवां प्रश्न है, मक्का राजस्थान के मुख्यतः कौन से भाग में उत्पादित किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए दक्षिण भाग, ऑप्शन नंबर बी पूर्वी भाग, ऑप्शन नंबर सी उत्तरी भाग, ऑप्शन नंबर डी पश्चिमी भाग। ये राजस्थान का भाग है, दक्षिणी भाग, पूर्वी भाग, उत्तरी भाग और पश्चिमी भाग। तो कौन से भाग में मुख्यतः मक्का की खेती की जाती है, उत्पादन होता है, तो ये आपको बताना है। तो दोस्तों इसका सही आंसर जो है वो है दक्षिणी भाग, मेवाड़, जहाँ की सर्वाधिक मक्का उत्पादित होती है, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा इत्यादि जिलों में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, नाचना किस नस्ल है, किसकी नस्ल है? नाचना किसकी नस्ल है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है ऊंट की, ऑप्शन नंबर बी में भैंस की, ऑप्शन नंबर सी में बकरी की, ऑप्शन नंबर डी में गाय की। तो यहाँ पर बताइए किसकी नस्ल है नाचना? तो नाचना है ऊंट की नस्ल है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किस जिले में रोटू संरक्षित क्षेत्र स्थित है? रोटू किस जिले में स्थित संरक्षित क्षेत्र है, बताना है आपको। Bikaner, option number B Nagaur, option number C Jodhpur, option number D Jhunjhunu. तो सही जो आंसर है उसको आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो इसका जो सही आंसर है वो है नागौर, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है सोलहवां, राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा जिला मूंगफली उत्पादन में अग्रणी है? तो ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है जैसलमेर, ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है जोधपुर, ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है बीकानेर और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है चूरू। तो यहाँ मूंगफली उत्पादन में अग्रणी जिला कौन सा है वो आपको बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही आंसर होगा बीकानेर। लूणकरणसर बीकानेर राजस्थान का राजकोट कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर सही इस प्रश्न का सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है सत्रहवां, गुलाबचंद कटारिया को कहाँ का राज्यपाल बनाया है? यह करंट का प्रश्न है। हाल ही में गुलाबचंद श्रीमान गुलाबचंद कटारिया जी को राज्यपाल बनाया गया है। कहाँ का बनाया गया है? Option number A Kerala, option number B Tripura, option number C Assam, option number D Gujarat. तो दोस्तों इसको इसका जो सही आंसर है वो है असम। ऑप्शन नंबर से इस प्रश्न का सही आंसर है। असम का राज्यपाल बनाया गया है श्रीमान गुलाबचंद कटारिया को। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, एक फरवरी 2019 को राजस्थान में चालू की गई मुख्यमंत्री युवा संबल योजना, क्या नाम है? मुख्यमंत्री युवा संबल योजना है, निम्न में से संबंधित है, यह किससे संबंधित है ये आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है computer training, option number B कौशल विकास, ऑप्शन नंबर सी युवाओं के लिए लोन स्कीम, ऑप्शन नंबर डी बेरोजगारी भत्ता। तो ये इसका सही आंसर जो है वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है।
इसका सही आंसर होगा दोस्तों बेरोजगारी भत्ता। ऑप्शन नंबर द इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है उन्नीसवां, राजस्थान के किस जिले में विश्व के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण प्रस्तावित है? विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनना बन रहा है, तो वह कहाँ बन रहा है, किस जिले में प्रस्तावित है, वो आपको बताना है। Option number A Jaipur, option number B Jodhpur, option number C Kota, option number D Udaipur. तो यह जो प्रश्न है, इस प्रश्न का सही आंसर है जयपुर। जयपुर के सौंप में यह स्टेडियम प्रस्तावित है, निर्माण कार्य चल रहा है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में कहाँ मेहराब खान ने अठारह सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया? मेहराब खान ने अठारह सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया, ये आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है मारवाड़, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है कोटा, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है टोंक, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है नसीराबाद। तो जो जयदयाल और मेहराब खान थे वो दोनों कोटा रियासत से संबंधित थे। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है इक्कीसवां, जगरोटी बोली कहाँ बोली जाती है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है हनुमानगढ़, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है सिरोही, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है उदयपुर, ऑप्शन नंबर डी में है करौली। तो सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो जगरोटी बोली जो बोली जाती है वो बोली जाती है करौली में। ऑप्शन नंबर द इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है बाईसवां, परोपकार में किस संधि का प्रयोग है? यह हिंदी का प्रश्न है एक जो इसमें लिया गया है। तो प्रश्न नंबर 22 है, उसका ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है वृद्धि संधि, ऑप्शन नंबर बी गुण संधि, ऑप्शन नंबर से यण संधि, ऑप्शन नंबर द अयादि संधि। तो परोपकार का में, परोपकार में जो संधि है वो है गुण संधि, पर प्लस उपकार। यहाँ क्या है, पर प्लस उपकार दिया हुआ है, पर प्लस उपकार है जिसमें ए और उ मिलकर के क्या हो जाता है, ओ बन जाता है। तो यहाँ गुण संधि है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से राजस्थान के किस दुर्ग को चिड़िया टूक के नाम से भी जाना जाता है? तो यहाँ आपके ऑप्शन में दिए हुए हैं रणथंभौर दुर्ग, ऑप्शन नंबर बी कुंभलगढ़ दुर्ग, ऑप्शन नंबर से मेहरानगढ़ दुर्ग, ऑप्शन नंबर द सोनार किला। तो यहाँ चार ऑप्शन आपके सामने हैं। किस दुर्ग को चिड़िया टूक के नाम से भी जाना जाता है? तो यह यह दुर्ग है मेहरानगढ़ दुर्ग, ऑप्शन नंबर से इस प्रश्न का सही आंसर है। कौन सा? ऑप्शन नंबर सही इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, बड़ला सोलर पार्क ही स्थित है। बड़ला सोलर पार्क स्थित है। ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है जैसलमेर, ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है बाड़मेर, ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है जालोर, ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है जोधपुर। तो बड़ला कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है, सोलर पार्क। तो इसका सही आंसर है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। इस प्रश्न का सही आंसर होगा दोस्तों जोधपुर, बड़ला जोधपुर में स्थित है। ऑप्शन नंबर द इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, पच्चीसवां प्रश्न है, Giral lignite thermal power plant अवस्थित है। Option number A Jodhpur, option number B Kota, option number C Barmer, option number D Bikaner. तो Giral lignite thermal power plant कहाँ स्थित है वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। इस प्रश्न का सही आंसर होगा दोस्तों दोस्तों गिरल जो है वो है बाड़मेर में स्थित है। ऑप्शन नंबर से इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है छब्बीसवां, राजस्थान के किस क्षेत्र में परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थित है? तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है रावतभाटा चित्तौड़गढ़, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है पिलानी झुंझुनू, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है पोकरण जैसलमेर, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है सूरतगढ़ गंगानगर। तो इसका सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर क्या होगा इस प्रश्न का, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो राजस्थान में जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र लगा हुआ है वो है रावतभाटा चित्तौड़गढ़ में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, राजस्थान विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? विधानसभा की कितनी सीटें हैं टोटल राजस्थान में, ये आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए दस, ऑप्शन नंबर बी बीस, ऑप्शन नंबर सी दो सौ, ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है दो सौ दस। तो दोस्तों सही जो आंसर है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। विधानसभा की जो सीटें हैं राजस्थान में वो दो सौ हैं। ऑप्शन नंबर से इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है अट्ठाईसवां, वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल कौन है? करंट का प्रश्न है, वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल का नाम आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है Shri Kalraj Mishra, option number B में दिया हुआ है Shri Kalyan Singh, option number C में दिया हुआ है श्री गुलाबचंद कटारिया, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है श्री दरबारा सिंह। सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा Shri Kalraj Mishra, option number A इस प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। वर्तमान में राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है justice Pankaj Mithal, option number B में दिया हुआ है न्यायमूर्ति धनंजय जसवंत चंद्रचूड़, ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है जस्टिस शिंदे, ऑप्शन नंबर डी में न्यायमूर्ति एम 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 श्रीवास्तव। तो यहाँ सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों उनतीसवें प्रश्न का सही आंसर जो है वो है justice Pankaj Mithal, option number A इस प्रश्न का सही आंसर है। और धनंजय जसवंत चंद्रचूड़ है ये भारत के उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है दोस्तों, मलिक साहब पीर की दरगाह कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है सिरोही, ऑप्शन नंबर बी में झालावाड़, ऑप्शन नंबर सी में टोंक, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है जालोर। तो सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही आंसर होगा जालोर, ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही आंसर है। तो दोस्तों ये तीस प्रश्न थे, अति महत्वपूर्ण प्रश्न थे। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।